नमस्कार, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। एसकेएम का सरकार को अल्टीमेटम, मांगे पूरी न हुई तो शहीदों के अंतिम अरदास दिवस पर बड़े कार्यक्रम का होगा ऐलान। हत्याकांड में मंत्री व पुत्र को बचाने में जुटी सरकार, ऑपरेशन डाइवर्जन चालू। lakhimpur खीरी पत्रकार की मौत सुर्खियों में क्यों नहीं आ पाई? कोरोना अपडेट में देश में 24 घंटों में 22,000 से ज्यादा नए मामले, 318 मरीजों की मौत। अब नजर डालते हैं खबरों पर और विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं lakhimpur खीरी हत्याकांड की। आरोपी ashish mishra के पिता ajay mishra ने कल अमित शाह से मुलाकात भी की थी। इस मामले में सरकार भले ही दावा कर रही है कि उसने पूरे मामले को शांत कर लिया है, परंतु किसान संयुक्त मोर्चा, जिसके नेतृत्व में यह पूरा आंदोलन चल रहा है, उसने साफ किया है कि ashish mishra की गिरफ्तारी, केंद्र सरकार से गृह राज्य मंत्री ajay mishra की बर्खास्तगी और haryana के मुख्यमंत्री manhor lal khattar के पद से इस्तीफा देने तक एसकेएम के मांगे लंबित हैं। संयुक्त किसान मोर्चा ने सरकार को अल्टीमेटम जारी करके कहा है कि यदि यह मांगे पूरी नहीं होती हैं तो शहीदों के अंतिम अरदास दिवस पर बड़े कार्यक्रम का ऐलान किया जाएगा। इस घटना को लेकर प्रदेश ही नहीं पूरे देश और दुनिया में बीजेपी के नेतृत्व वाली राज्य और केंद्र सरकार की आलोचना हो रही है। इसके साथ ही किसान जिन मुख्य मांगों को लेकर पिछले 10 महीनों से सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं, उनको भी लेकर देश भर में आंदोलन जारी है। चार शहीद किसानों और स्थानीय पत्रकार के शवों का अंतिम संस्कार हो गया है। हालांकि एसकेएम ने चेतावनी दी है कि न्याय मिलने तक लड़ाई खत्म नहीं होगी। एसकेएम ने haryana के मुख्यमंत्री manhor lal khattar को उनके संवैधानिक पद से हटाने या इस्तीफे की मांग भी दोहराई है। हमारी दूसरी भी खबर जो है वह भी lakhimpur खीरी से है। urmilesh सवाल उठा रहे हैं कि केंद्रीय राज्य मंत्री ajay mishra और उनके पुत्र ashish mishra को बचाने के लिए सरकार क्यों लगी हुई है, क्यों विपक्षी नेताओं को घटनास्थल पर जाने से रोका जा रहा है। आइए सुनते हैं क्या कहना है urmilesh का।
जो 28 सेकंड का वीडियो है उसमें इस पूरे कांड का सबसे बड़ा खतरनाक जो एक, एक क्षण है वो उसमें दर्ज है कि कैसे एक गाड़ी आती है और वो गाड़ी कुचलते हुए, वो गाड़ी चल रही है और किसान आगे बढ़ रहे हैं, पीछे से वो किसानों को दरेरते हुए, दबोचते हुए, कुचलते हुए आगे निकल जाती है। और मंत्री ने ऑन रिकॉर्ड स्वीकार किया है कि वो उनकी गाड़ी थी, यानी मंत्री की गाड़ी से वे लोग कुचल कर मार डाले गए। इसमें तो मंत्री भी नहीं इससे इनकार कर रहे हैं। गाड़ी जो थी उन्हीं के नाम थी। उनके, उनका दावा यह है कि उस पर उनके परिवार का कोई व्यक्ति नहीं बैठा था, उनका ड्राइवर था, जिसको कई किसानों की हत्या के बाद लोगों ने कानून अपने हाथ में ले लिया और वहां उसको शायद मारा गया। ये मंत्री जी का कहना है।
अब जो भीड़ ने या इतनी सारी लाशों को देखने के बाद लोगों ने गुस्से में जो ड्राइवर को जो कुचला या मारा, पीटा, उसकी अस्पताल में मौत हो गई, वो एक असलियत है। और इसके लिए निश्चित रूप से हम ये नहीं कहते कि वो अपराध नहीं है। अपराध के खिलाफ आपको अपराध करने का अधिकार नहीं है कानून के हिसाब से, और ये सही व्याख्या है कानून की। लेकिन हमारा ये कहना है कि वो गाड़ी तो मंत्री की थी। किसानों का कहना है कि उस गाड़ी पर मंत्री पुत्र थे। मंत्री का कहना है कि नहीं थे। असल जाँच पड़ताल का विषय यही है। और आजकल <clears throat> कल्पना कीजिए कोई न भी हो, कल्पना कीजिए तो आजकल तो निर्देश देने के लिए टेलीफोन ही काफी है। लेकिन अब सवाल इस बात का है कि टेलीफोन अभी तक पुलिस क्या जब्त करेगी जब उस व्यक्ति को गिरफ्तार तक नहीं किया है जिस पर हत्या का मामला दर्ज है, यानी ashish mishra. मंत्री पुत्र को इतने दिन हो गए, तीन चार दिन हो गए, और आज तक मंत्री पुत्र को एफआईआर दर्ज होने के बावजूद नामजद उत्तर प्रदेश की बहादुर पुलिस ने आज तक गिरफ्तार नहीं किया। क्या हत्या के मामले में ऐसा एफआईआर कभी देखा गया है? उसका एग्जीक्यूशन, उसका इंप्लीमेंटेशन देखा गया है? यहाँ तो संदेह के आधार पर लोग गिरफ्तारियाँ करा देते हैं। अनेक लोगों को गिरफ्तार किया गया है इस देश में उग्रवादी होने के नाम पर, अशांति पैदा करने के नाम पर, और वे सारे विद्वान हैं, लेखक हैं, बुद्धिजीवी हैं। आनंद तेलतुंबड़े जैसा अंतर्राष्ट्रीय ख्याति का विद्वान है, गौतम नवलखा जैसा एक मशहूर पत्रकार, मानवाधिकार कार्यकर्ता है। मैं कितने लोगों का नाम लूं? सुधा भारद्वाज जैसी एक बहुत ही विख्यात अधिवक्ता है, लेकिन मंत्री पुत्र पर कोई अभी तक कार्रवाई नहीं हुई है। तो मेरा सीधा सवाल है दोस्तों कि क्या ये सरकार अपने मंत्री और उसके बेटे को बचाने पर आमादा है और इसमें टेलीविजन चैनल भारत के सहकार कर रहे हैं? सहकार का मतलब उसकी सहयोगी भूमिका में है। मैं कल देख रहा था देश के एक बहुत नामी चैनल को, जिसके दो दो चैनल हैं, अंग्रेजी हिंदी में, और वो जिस बेशर्मी के साथ मंत्री पुत्र का बचाव कर रहा था, ऐसा लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के सारे प्रवक्ता फेल हो जाएँगे एंकर के आगे। एंकर के आगे सारे प्रवक्ता फेल। तो हम तो ये कहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी को, सत्ताधारी दल को अपने एंकर्स को, अपने प्रवक्ताओं को हटा लेना चाहिए, एंकर उससे ज्यादा बेहतर ढंग से काम कर रहे हैं। ऐसा हत्याकांड और ऐसे हत्याकांड के ऐसे अभियुक्तों के बचाव में हमने उन पत्रकारों को नहीं देखा जिनको अब तक लोग स्टार समझते थे। ये हाल है। हालाँकि ऐसा नहीं है कि ये पहली बार है। हमने बिहार के अनेक हत्याकांडों को देखा है जब नेता, मंत्री, मंत्री बड़े अफसर, वकील और यहाँ तक कि पत्रकार भी कई बार बचाव में लिखा करते थे। हमने वो दिन देखे हैं। लेकिन ये तो स्टार, वो तो छोटे पत्रकार थे, कहीं गाँव के, कहीं कस्बे के, कहीं शहर के, जहाँ हत्याकांड हुआ और बचाव में लिखने लगे क्योंकि वो पता चला उसी बिरादरी के थे या उनको किसी ने खुश कर दिया था। लेकिन यहाँ तो बड़े बड़े स्टार हैं और वो सारे एक ही बात बोल रहे हैं, सिर्फ़ एक डेढ़ चैनलों को छोड़कर। और वो एक डेढ़ चैनल कौन है आप जानते हैं, वो भी बड़े प्रेशर में आजकल रहते हैं। तो ये हाल lakhimpur खीरी किसान हत्याकांड का है और उसमें सरकार किस तरह बचाव कर रही है।
अब बात करते हैं उस पत्रकार की जो lakhimpur हिंसा में मरे हुए लोगों में से एक थे, यानी कि raman kashyap. raman kashyap का परिवार अब बस इतना चाहता है कि उनके बेटे की पोस्टमार्टम रिपोर्ट, शोक संतप्त परिवार के लिए पर्याप्त मुआवजा और उनकी पत्नी के लिए सरकारी नौकरी दी जाए, ताकि उनके दो छोटे बच्चों की देखभाल की जा सके। पत्रकार रविवार को lakhimpur खीरी में मारे गए लोगों में से शामिल थे। उनके परिवार ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पहले ही मीडिया को बताया कि ऐसा लगता है कि तेज रफ्तार वाहन की चपेट में आने से उनकी मौत हुई है। पत्रकार रमन के पिता राम दुलारे कश्यप ने अपने प्रत्येक साक्षात्कार में कहा है कि वह रविवार को lakhimpur खीरी में भड़की हिंसा के बाद किसी ऐसे शव की पहचान करने के लिए दौड़ पड़े जिसे कोई नहीं जानता। उन्होंने याद किया कि उन्हें बताया गया था कि एक कार ने लोगों को कुचल दिया था और तिकोनिया में किसान के विरोध के स्थल पर कथित तौर पर गोलियाँ चलाई गई थी। एक स्कूल शिक्षक से पत्रकार बने रमन विरोध प्रदर्शन को कवर कर रहे थे। कई घटनों, कई घंटों की मशक्कत के बाद पिता को अपने बेटे का शव मिला। आखिरी में कोरोना अपडेट। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 7 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 22,000 से ज़्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं और तीन से अठारह मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 24,000 से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में दो हज़ार चार सौ नवासी मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक करीब चार लाख पचास हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ बत्तीस लाख मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो लाख चालीस हज़ार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक बानबे करोड़ से ज़्यादा डोज दी जा चुकी है। न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं न्यूज़क्लिक की वेबसाइट www.newsclick.in पर और साथ ही साथ जाइए हमारी हिंदी वेबसाइट hindi.newsclick.in पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर। देखते रहिए न्यूज़क्लिक। धन्यवाद।